दोस्तों, मैं हूँ निर्मला और स्वागत है आपका मेरे kitchen में। और kitchen में आज मैं बनाने जा रही हूँ सोयाबीन की बड़ी की सब्ज़ी, जो बेहद टेस्टी बनती है और ये बिल्कुल अनोखा तरीका है। दूसरे तरीकों से ये डिफरेंट है। इस तरीके से अगर आप बनाएँगे तो ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी और सब आपकी तारीफ़ करेंगे और बार बार आप इसको बनाना चाहेंगे। इसको बनाने के लिए ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं होती, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है और बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। सब्ज़ी तो सभी बनाते हैं, लेकिन उसमें कुछ चेंज करके, कुछ बदलाव करके बनाया जाए तो फिर वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो आज मैं सोयाबीन की बड़ी की सब्ज़ी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो वो बताइएगा कैसी लगी। तो इसके लिए मैंने ये सोयाबीन की बड़ी ले लिए हैं। ये मोटी या बारीक अलग अलग तरीके की होती हैं, आपको जैसा अच्छा लगे वो ले सकते हैं। तो मैंने पानी उबलने के लिए रख दिया था, उसमें ये डाल दी है और कम से कम दो उबाल आने तक इन्हें अच्छे से उबालना है, क्योंकि सोयाबीन के जब तक अंदर से सॉफ्ट नहीं होगी तब तक हमारी सोयाबीन की सब्ज़ी टेस्टी नहीं बनेगी। इसके अंदर तेल होता है, उसका निकलना ज़रूरी होता है। तो दो उबाल आ गए हैं, अब मैं इसको बंद करके रख देती हूँ और 10 मिनट बाद ये देखिए सोयाबीन हमारी फूल कर मोटी हो गई है। अब इसका पानी निकाल लेते हैं और अभी हाथ से अच्छी तरीके से निचोड़ लेंगे। इसके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। क्या है कि सोयाबीन की बड़ी के अंदर ना तेल होता है सोयाबीन का, तो वो उसको निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसलिए अच्छे तरीके से हाथ से निचोड़ कर इनका पानी निकाल कर फिर दूसरे बर्तन में रख लेना है, क्योंकि इनका तेल अगर ज़रा सा भी अंदर रहेगा तो हमारी जो कितनी टेस्टी सब्जी बनाए लेकिन वो अच्छी नहीं बनेगी, उसमें इस तेल की स्मेल सी आती रहेगी। इसलिए इसे अच्छी तरीके से निकाल लेना है। देखिए पानी में भी थोड़ा थोड़ा तेल दिखाई दे रहा है, तो ये सारा निकाल के इसे हम फेंक देंगे। अब इन बड़ियों में आधा चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है, आधा चम्मच लाल मिर्च का और थोड़ी सी हल्दी डाली है, आधा चम्मच इसमें नमक डाल दिया है और तीन चम्मच मैंने इसमें बेसन डाल दिया है। बेसन बहुत ज़रूरी है डालना, अब इन्हें अच्छी तरीके से मिला लेना है और तब तक मिलाना है जब तक कि सारा मसाला हमारे बड़ियों में कोट ना हो जाए। इस तरीके से देखिए बिल्कुल मसाला मिल गया है। अब एक फ्राई पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तो फिर उसमें ये बड़ियाँ डाल देंगे और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है और लो फ्लेम पर इसे धीरे धीरे करके भूनेंगे। और जब इनका कलर चेंज हो जाए ना, ये क्रंची हो जाए तो उसके बाद इसे निकाल लेना है। को भूनने में कम से कम चार से पाँच मिनट लग जाएँगे। तो ये देखिए चार से पाँच मिनट हो गए हैं और हमारी बड़ियाँ बिल्कुल भुन गई हैं, बिल्कुल कलर चेंज हो गए हैं, तो इनको साइड में रख लेंगे। अब एक भी बर्तन लेकर उसमें तेल डालेंगे। दो चम्मच मैंने इसमें तेल डाला है और जब गर्म हो जाए तो एक तेज़पत्ता, दो लौंग और लहसुन को क्रश करके फिर डाल दिया है। थोड़ा सा डाल दिया हींग और एक चम्मच मैंने इसमें डाला है जीरे का और इनको अच्छी तरीके से भूनेंगे। जब थोड़ा सा इनका कलर चेंज हो जाए ना तो फिर उसके बाद क्या करना है कि बारीक बारीक प्याज काट के रखी हुई है मैंने एक तो वो डाल दूँगी। अब इसे धीरे धीरे करके भूनेंगे और तो इनको तब तक भूनते रहेंगे जब तक कि हमारे प्याज गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। किसी भी सब्ज़ी को टेस्टी बनाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि उसका मसाला अच्छे से तैयार किया जाए। अगर मसाला अच्छे तरीके से तैयार होगा तो हमारी सब्ज़ी टेस्टी बनने की तो गारंटी पक्की है। इसी के साथ देखिए हमारे प्याज बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गई है। इसमें मैंने दो टमाटर की प्यूरी बना रखी थी, वो डाल दी है। अब इसे अच्छी तरीके से मिलाएँगे और उसके बाद इसमें डालूँगी मैं मसाला। इसमें मैंने दो चम्मच डाल दिए धनिया पाउडर के और एक चम्मच के करीब मैंने डाल दिया हल्दी और एक चम्मच ही लाल मिर्च डाला है और एक चम्मच डाला है नमक का और एक चम्मच भर के मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। ये तीखी नहीं होती, लेकिन इससे कलर अच्छा आ जाता है। तो इसके बाद इसे अच्छी तरीके से मिलाएँगे और उसके बाद इसे पकने के लिए मैं ढक्कन लगा रही हूँ और गैस की फ्लेम को मीडियम कर दिया है और इसे कम से कम दो तीन मिनट के लिए ऐसे ही पकने देंगे। तो दो तीन मिनट हो गए हैं, अब इसको ढक्कन को हटा के देखते हैं। देखिए, मसाला हमारा तेल छोड़ने लग गया है, इसका मतलब मसाला पक गया है। इसको थोड़ी देर के लिए और पकने के लिए रखेंगे और एक मिनट के बाद इसे, ये देखिए बिल्कुल अच्छे तरीके से पक गए हैं। अब इसमें डालेंगे सोयाबीन की बड़ी, उनको भी अच्छी तरीके से डाल के अच्छे से मिलाएँगे ताकि सारी बड़ियों में हमारा जो ये मसाला बनाया है वो बिल्कुल चला जाए और बिल्कुल एक सार हो जाए सोयाबीन की बड़ी मसाले में। तो इन्हें अच्छी तरीके से मिलाऊँगी और कम से कम दो मिनट के लिए इसको ऐसे ही पकने के लिए रख देंगे जिससे कि मसाला अच्छी तरीके से आ जाए। ऐसे पकाने से क्या होता है कि मसाला अच्छी तरीके से ना बड़ियों में आ जाएगा तो अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। तो थोड़ी देर ऐसे ही पकने के लिए के लिए रखेंगे। तो मैंने मसाला अच्छी तरीके से मिला दिया है, इसमें अच्छा सा टेस्ट आ जाए इसके लिए क्या करना है कि गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो करके इसमें एक मिनट के लिए ढक्कन लगा के रख देना है और एक मिनट के लिए ऐसे ही पकने देंगे। तो मैं इसमें ढक्कन लगा रही हूँ और एक मिनट के बाद इसका ढक्कन उघाड़ के ये देखिए तो मसाला अच्छी तरीके से हमारी बड़ियों में आ गया है, अच्छा सा टेस्ट बन गया है। अब क्या करना है कि मैं इसमें पानी डालूँगी। तो पानी आप जितनी पतली ग्रेवी रखना चाहें ना उस हिसाब से डाल दीजिए। तो मैं इसमें एक गिलास पानी डाल रही हूँ और इसे अच्छी तरीके से मिलाकर फिर थोड़ी देर के लिए पकने के लिए रखेंगे। तो दो तीन मिनट के लिए इसे और पकाएँगे और दो तीन मिनट के बाद ये बिल्कुल पक जाएगी। तो इसे ढक्कन लगाकर दो तीन मिनट के लिए छोड़ देते हैं। गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है। तो मीडियम फ्लेम पर गैस को चलाना है और मैं ढक्कन लगा के रख रही हूँ। तो दो तीन मिनट के बाद मैंने ढक्कन उघाड़ के देखा है। देखिए हमारी सब्ज़ी बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है और ग्रेवी वैसी बनी है जैसी कि हमें चाहिए थी। ये देखिए कितनी, न तो ज़्यादा गाढ़ी है न ही ज़्यादा पतली है, लेकिन एक बात और है, जब ये बिल्कुल ठंडी होगी तो थोड़ी सी गाढ़ी और हो जाएगी। तो इस स्टेज पर हमें गैस को तो कर देना है बंद। और इसमें मैंने डाला है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से हमारी सब्ज़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा। आप चाहें तो इसमें धनिया के भी काट कर डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें कसूरी मेथी डाल रही हूँ। और ये देखिए ग्रेवी धीरे धीरे गाढ़ी होती जा रही है। और इस स्टेज पर अगर आप चाहें तो इसमें गरम मसाला भी डाल सकते हैं और इसे मिलाकर ढक्कन लगा के रख दीजिए तो उसकी भी अच्छी खुशबू आ जाएगी, टेस्ट आ जाएगा। तो ये देखिए मेरी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। अगर सोयाबीन की बड़ी की सब्ज़ी अगर आपको पसंद आई हो तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, अपना फीडबैक देते रहिए और बता, बताइए कि आपको मेरी ये सब्ज़ी की रेसिपी कैसी लगी। तो ये देखिए सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा आया है, बिल्कुल अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। मेरे बताए अनुसार अगर आप ये सब्ज़ी बनाते हैं तो ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी और इसमें ज़्यादा मेहनत की भी ज़रूरत नहीं हुई और घर बैठे ही एक स्वादिष्ट सी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। तो मैं इसे निकाल रही हूँ एक प्लेट में। ये देखिए सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा है इसमें आप यकीन नहीं मानेंगे, पूरे kitchen में ना खुशबू फैली हुई है सब्ज़ी की, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा है। लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, क्योंकि एक वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा समय लगता है, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है और जब इसमें लाइक और सब्सक्राइब नहीं होता है तो मन थोड़ा सा उदास हो जाता है। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आती हो तो कृपया फिर से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अपना फीडबैक देते रहिए। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी ये भी कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताइएगा। और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।